पारलेमेंट का पाच्वा वर्ष और आख्री दिन है ये टम का। और इसने क्या किया, किसने क्या नहीं किया। अद्देश मौदे में आपको इतने ही बताना चाहूंगी, हम तो यह इस देश के युवा हैं, हम तो सिर्फ कैलकुलेशन पे और किसने कितना अच्छा बहतर काम किया, उसके ओपर यह ध्यान देकर आगे काम करते हैं कॉंग्रेस की सरकार में 50 वर्षों में, सर, 75 एक मिनट, सभापती जी इन्होंने ब्लैक पेपर निकाला है, एक भी शब्द उसमें 10 साल के हमारे मंत्रियों के खिलाफ नहीं है, और ये बताता है कि हमारा कारेकाल का सड़ा, इन्हींके ब्लैक पेपर में नहीं है, इसलिए जे पतर एरपोर्ट कॉंग्रेस के कारेकाल में, 10 वर्षों में 74, रोड एन हाइवेज में 50 वर्षों में 98,000 किलो मीटर, और मोदी जी की सरकार में 50,000 किलो मीटर के हाइवेज, रेलवे कॉंग्रेस की सरकार में modern railway station का नाम ये देश के युवाओने, इस देश के लोगों ने तो बैंकों के नाम पे, जब ये सरकार थी, तो इनके राज्य में बैंक में जाने के लिए, बड़े-बड़े सभी जैसे हमारे वितमंतरी मैडम ने कहा, कि फोन पर ही लोन हो जाते थे, फोन पर ही सभी को, सब चीजें अवेलेबल हो जाती, पर मैडम, nowadays people are scared to go to bank only, if we do something corruption, so this government is not going to leave, so ये सरकार, जो मोदी जी की सरकार है, कोई भी इस देश का एक रुपया भी कहीं लेके नहीं जा सकता इस तरीके की कारवाई ये देश की सरकार हमारे मोदी जी कर रहे है, पारलमेंट भी पिछले सौ वर्षों से जो पारलमेंट में थे वो बिटिश कालीन पारलम की लिए 2004 से 14 तक उनोंने 90 एक लव्य सकूल बना है सर, पर मोदी जी की सरकार ने आधि वासियों के बच्चों के लिए उनके भविष्च लिए एजुकेशन के लिए 600 स्कूल एक लव्य सकूल बना है सर, ये उपलबदी है मोदी जी सरकार की, ये बोलते हैं वाइट और काल पेपर मैंने सभी कॉंग्रेसियों के हाथ में आज काले पेपर में लिखा हुआ देखा है और जिनों ने आज ये वाइट पेपर गोस्टना किये और लाई है तो उनके हाथों में सिर्फ वाइट पेपर है सर गिव मी जस्ट टू-3 मिनेंट्स लास सर मेडिकल कॉलेज की बात इनके सरकार में 50 एम्स बने थे हमारे ये सरकार ने हमारे मोदी जी की सरकार ने पिछले दस वर्सों में 17 एम्स बनाएं सर ये उपलबदी है हमारी सरकार की सर हमारे डॉक्टर बाबा साय बंबेट कर की इंदु मील की जगा पिछले कई वर्सों से महारास्ट्र में हमारे मा आगा स्वर्गी हमारे सभी लोग, चाहते थे इंदू मील की जगा, ये बाबा साय बंबेट के नाम सर, बहुत बड़ा समार्ग बने पर ये उसके लिए भी काम्याब नहीं हो सके, वो भी हमारी सरकार ने पिछले 10 वर्षों में उनकी ये सब से बड़ी उपलबदी है, सर आज तक, चार करोड लोगों को जिनको घर नहीं था, जिनका आज भी मत्टी के घरो में रहते थे, सर हम तो रूलर एरिया से आते हैं, ग्रामिन शेत्र से हैं, किसान रहते हैं, मजदूर रहते हैं, वो शेत्र से आते हैं, जब उनके पास घर नहीं देखते थे, तो हमारी पीडा, हमको ही पता है कि ग्राउन पे जाके कैसा है, महलो में रहने वाला राजा, वो क्या जाने कि मत्टी के घर में रहना किसको बोलते हैं, सर, वो जान रखी हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर जी नहीं, ये काम किया है पिछले दस वर्शों मुझे दो, सर, इस वेरी feel to tell, we should move on, I just heard somebody saying, my colleague, from this house, she said very simple, we just should not talk or we should not fight, catfight, you two tou mehme carna hai, we just should move on, no sir, we cannot just move on, because this country the world is our youth, this country wants to grow the doctors, this country wants to grow the medical college, this country wants to help this country, it is just two three minutes, two minutes, I just say, और जिसका Congress आज बात कर रही है सर, ऐसी समाज से हम बिलॉग करते हैं, उसको President के पत्वे बिठाने वाली ये मूधी सरकार है सर, ST आदिवासी समाज को बिलॉग करने वाली, हमारी मुर्मूर मैडम को भी, उस पत्वे बिठाने वाली येही सरकार है सर, मैं आपको इतना ही सिर्फ आखरी का बोलूंगी सर, महाराश्च्र से एक लास्ट मिनिट, सर हनुमान चाली सा पे उद्द्ध हनुमान चाली सा पठन किया, तो उन्होंने जेल में डाला, सर, और उन्होंने कई पर उन्होंने कई एलिगेशन्स लगाए, हमारे आदनियाज कि वो बाबरी पे चड़े करके मजजित बाबरी तुटी, मुझे इतना उनसे पूछना है, कि जब नंभे में और 92 में, जब कार सेवक वहां पर अपनी जान त्याग रहे थे, जान दे रहे थे, अगला सुकर को अपना योगदान दे रहे थे, बिल में बैटे थे, उन्होंने ये बताना है, किसी के उपर इजाफ लगाते समये, आपने ये याद रखना से लिए, कि आज इस अमरित काल के अंदर देश के 500 साल के कुशासन और 500 साल की लूट के बाद, ये सवभाग्य प्राफ्त हुआ 140 क कि सापना हुई, जिसमें धरम, स्वाभिमान, सम्रद्धी और सुरक्षा, तीनों की गरंडी देने का काम हमारे देश के प्रदान, हमारे देश, सर, मैं इतना ही बोलना जाओंगी, जिस दिन राम मंदिर बना सर, मुझे लगता है, जितने भी कार सेवक होने अपनी जान उस दोरान गवाई, जितने भी कार सेवक महाँ पर थे, उसमें कार सेवक हमारे राज के देवेंदर फण्नवीजी भी समय महाँ पर थे, उनका भी योगदान, और जितने भी कार सेवक हैं, उनको दिल से मैं प्रणाम करना चाहूंगे, क्योंकि इस देश के युवाँं के, आखों में आशू थे तो सभी को इतना ही कहूंगी श्री राम मंदिर और काशी श्रिफ जाकी थी आप देख जी मुझे आपने कॉंटिन्यू करने का मोका दिया